देखे हमारी खास लिपोट केंद्र सरकार द्वारा देश के सरकारी कमपनियों संपत्तियों के निजी द्रण के खिलाफ तथा देश के युवा बेर्जगारों वा सरकार के किसान विरोधी नीतियों के खिलाफ सरदार सेना समाजिक संगठन द्वारा आजबाराण सी के सदर तहसील का गेराओ किया गया अम्बेटकर नगर कानपूर चेत्रकूर बस्ती आयोध्या फैजाबात उन्नाव सहित अन्य जन्पदों के तहसीलों का घिराव कर सर्दार सेना के पताधिकारियों अमकारिकरताओं ने सर्दार सेना के राष्टे अध्यक्ष जॉक्टर आरस पतेल ने पताया कि देश के प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी द्वारा देश के सरकारी कमपनियां समपत्या चंद पूशिपतियों के हातों में बेची जा रही है सरकार द्वारा गिये जा रहे निजय करण के खिलाफ सरदार सेना देश व्यापी प्रतेश व्यापी विरोर प्रदशन के माध्यम से महा महीं प्राश्टपती महवदय को अवगत कराने का प्रयास किया है ग्यापन के माध्यम से सरदार सेना का प्रतंग मांग केंदर सरकार द्वारा देश की सरकारी कमपनिया संपतियों का निजीकरण ततकाल बंद किया जाए जो कि पुजीपतियों के हाथों में बेजी जा रही है उन्होंने कहा कि यदि सरकार देश की संपतियों को इसी तरह से पुजीपतियों के हाथ में बेज देखी तो देश की जन्ता पुजीपतियों का गुलाम मात्रे रह जाएगा अता देश पुना गुलाम बन जाएगा अतसरकार के देश विरोधी नेतियों पर ततकाल अंकुष लगाया जाए ताकि देश को पुना गुलाम होने से बचाया जा सके यदि सरकार के इस मनमानी पर रोक नहीं लगाया गया तो सरदार सेना समाजिक संगठन द्वारा पुरे देश में आंदोलन किया जाएगा जिसकी सारी जिमेदारी केंडर सरकार की होगी सबसर पर सरदार सेना किर राष्टी सची सुधीर पटेल प्रदेश महा सचीव संगठन मंत्री सुरेश वर्मा महिला संकी प्रदेश रचिव अंजु बाला पटेल पुर्वा जिलाद्यक्ष बाल किसुन पटेल जिलाद्यक्ष असो किभवड unw navigate बीरोध में काम कर रही है किसानों के विरुध में काम कर रही है महिलाओ के विरोध में закाम कर रही है योगी सरकार के सासन में पूरा गुंड़ाई गिरी है आप देख लिएगा उठाके रोज बलातकार होड़ा है आज आने का मुल तीन मांग लेके आया हूँ पहला पूरे भारत में मोदी ने कहा था 2014 में कि हमारी सरकार बना दो हर साल दो करोड युवाओं को सरकारी नौकरी देगे कहा तक नहीं कहा था लेकिन लेकिन 20 करोड से ज़्यादा 6 सालों में मोदी ने नौकरियां देख समाप्त कर दिया तो नौकरियों की मांग करने आया हूँ दूसरा रेलवे सेल भेल यंटी पीसी कोल रेलवे इटेसन एयरपोर्ट पोरी देश की सरकारी संपतियां निजी करन करके बेच दी जा रही है उस पर सरकार को कमांड किया जाए और सरकार निजी करन बंद करे देश की बिवस्था बेचरा बंद करे देखे भाई एक लाइन की बाद बता रहूं आपको मोदी सरकार का बिगयल बेटा का नाम ले ले रहा हूं एक परिवार का एक बाप अच्छा काम किया बहुत मेहनत करके घर दुआर बनाया लेकिन मोदी जैसा बेटा मिल गया नालायक बेटा तो उसने किया क्या जो देश की संपतियां बनाई गई थी वो बिदेश में जाके करता है उसके खिलाफ हम लोग निकले हैं कि देश की संपतियां बेचना बंद करें तरा भी सह है आपको पता है कोरोना काल में यह स्था भी थो गया छे महीनों में कि पूरे देश की व्यवस्था और तब्यवस्था चोपट हो सकती है लेकिन कृति एक ऐसी ब्यवस्था है जिसके कारण लोग का पेट चल सकता है वह घाते में कभी नहीं जा सकता तो पूजी पतियों के तारे चलती है सरकार जो मौदी सरकार है वह आपके लिवस्था कि कितानों कोई गुलाम बना दिया जाए ताकि यह कभी माइनस में तो जाएगा ही नहीं तो निजी करण किसान करना हो एमस्पी गारंटी लागू हो और किसान विरोधी बिल वापस हो उसको ले करके सरदार तेना ने आज पूरे उत्तर प्रदिस के सभी ताचिलों का घेराओ किया है आज इसी क्रम में मैं सदर ताचिल पर आया हूँ सब्सक्राइब को चाहिए जबाब तो देखिए हमारे साथ कोदा लाइक पर हम नहीं बोलेगी वागए